Hello friends, welcome back AAHIL TECH YouTube channel. Friends, मैंने पहले ही वीडियो बना के paypurx के बारे में बता दिया है कि आप कैसे इसे यूज कर सकते हैं। Paypurx एप्लीकेशन को आप यूज करके Mobile Recharge, DTH Recharge करके अच्छी खासी अर्निंग कर सकते हैं और आप रिटेलर डिस्ट्रीब्यूटर क्रिएट करके उस पर भी आप अच्छी खासी Commission ले सकते हैं। और यही मैंने फुल डिटेल्स आपको पिछले वीडियो में बता के बताया था कि कैसे आप एक free ID, all ID free है, इसमें क्रिएट कर सकते हैं सेल्फ रजिस्ट्रेशन करके। जी हाँ गाइस, Commission क्या है इसमें, और मैंने इस एप्लीकेशन का पूरा आपको प्रीव्यू करके दिखाया था। तो अगर आपने अभी तक वो वीडियो नहीं देखा है तो वीडियो का लिंक आपको मिल जाएगा मेरे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। आप उस वीडियो को देख के कैसे आप इसमें एक आईडी क्रिएट कर सकते हैं और कैसे आपको कितना Commission मिलेगा और कैसे आप इसे यूज कर सकते हैं आप जान सकते हैं और आप इसमें वर्क इजीली कर सकते हैं। सो गाइस, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि अगर आप as a super distributor distributor जुड़ चुके हैं इससे या फिर जुड़ना चाहते हैं तो आप कैसे अपने डिस्ट्रीब्यूटर और रिटेलर को यहाँ Commission सेट करेंगे, इसका मैं आपको इस वीडियो में फुल डिटेल्स बताऊंगा। तो चलिए गाइस, वीडियो को बिना वक्त गंवाए शुरू कर लेते हैं। इसके लिए आपको आना पड़ेगा इसके वेबसाइट पे, इसका आपको लिंक मिल जाएगा मेरे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। इस एप्लीकेशन का भी लिंक मिल जाएगा जिसके द्वारा आप यहाँ रजिस्टर कर सकते हैं इसमें, और उस वीडियो का भी लिंक मिल जाएगा जिसे देखकर आप Commission सर्विसेज और कैसे आप इस एप्लीकेशन में आईडी बना के कैसे आप यूज कर सकते हैं, सबका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। तो आप डिस्क्रिप्शन जरूर एक बार चेक कर लीजिएगा। सो गाइस, जो आप यहाँ पे वेबसाइट देख रहे हैं, इस वेबसाइट पे आने के बाद आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिल जाता है। आप यहाँ नीचे स्क्रॉल डाउन कीजिएगा तो नीचे आपको इसके बारे में, इसकी यहाँ पे सर्विसेज के बारे में आप यहाँ पे देख सकते हैं। कॉन्टेक्ट नंबर आपको यहाँ पे नीचे मिल जाता है। सो गाइस, यहाँ पे सिंपली आप अगर यूज करते होंगे तो आपको पता होगा लॉगिन करने के लिए जो आपको यहाँ पे ऑप्शन मिल जाता है लॉगिन का, तो आप सिंपली यहाँ इसके ऊपर कर दीजिए क्लिक और यहाँ जो आपको साइन इन इसमें लॉगिन करने का ऑप्शन आपको मिल जाता है। अपना यूजर नेम और पासवर्ड डाल के इसमें सिक्योर लॉगिन पे कर दीजिए क्लिक, आप इसमें लॉगिन हो जाएंगे। इसके बाद गाइस, जब आप इसमें लॉगिन हो जाते हैं इसके वेबसाइट में अपना यूजर आईडी पासवर्ड डाल के, तो यहाँ डैशबोर्ड में आपको ऊपर यहाँ पे नोटिफिकेशन स्क्रॉल होता हुआ दिख जाएगा। इसके अलावा गाइस, आप नीचे यहाँ पे जब आते हैं तो आपको टुडे रिचार्जेस का ऑप्शन आपको मिल जाता है। जितने भी आपने रिचार्जेस किए होंगे, सक्सेस, पेंडिंग, फेलियर, रिफंड, जो भी है आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। कस्टमर डिटेल्स जितने आपने क्रिएट किए होंगे as a distributor as a retailer, आप यहाँ पे देख सकते हैं, आपको डैशबोर्ड में ही देखने को मिल जाएगा। और आज का स्टेटमेंट आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। पेमेंट आज का आपका यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। टोटल सपोर्ट टिकट आपको इसमें देखने को मिल जाता है। अच्छा गाइस, यहाँ पे जो आपको एक ऑप्शन मिल जाता है कॉर्नर में थ्री डॉट का, जब इसके ऊपर आप क्लिक करते हैं तो आपको एक यहाँ पे बेल आइकन दिख जाती है नोटिफिकेशन वाली। मेन वॉलेट आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है। जितना भी आपका वॉलेट में यहाँ पे बैलेंस होगा ये आपको यहीं पे देखने को मिल जाता है। इसके अलावा गाइस आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिल जाता है साइड में, यहाँ इस ऑप्शन के ऊपर जब आप क्लिक कर देते हैं तो यहाँ पे आपको आ जाता है ऑप्शन Recharge का। यहाँ से आप Mobile रिचार्जेस भी कर सकते हैं। इसके द्वारा आप यूपीआई से पैसे को अपने Mobile में ऐड भी कर सकते हैं। यहाँ पे आपको मैं बता दूं, ऐप के द्वारा आप 500 ऐड कर सकते हैं मिनिमम, यहाँ आप 1000 रुपीस मिनिमम यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। इसके अलावा गाइस यहाँ पे जो आपको Recharge का ऑप्शन मिल रहा है, यहाँ पे जब आप Recharge के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे Recharge Mobile करने का ऑप्शन आपको यहाँ पे मिल जाता है। जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हैं, Mobile Recharge, डीटीएच Recharge का ऑप्शन आपको यहीं पे मिल जाता है। तो आपको सिंपली यहाँ पे mobile number, amount, operator choose कीजिए, प्रोसीड टू Recharge पे कर देंगे क्लिक, तो आप यहाँ से इंस्टेंट में Mobile और यहाँ पे Recharge डीटीएच कर सकते हैं। यहाँ पे सिंपल सा स्टेप्स को आप फॉलो करके। सो गाइस यहाँ पे हम बैक आ जाते हैं। माई Commission के ऊपर क्लिक करके आप Commission भी यहाँ से देख सकते हैं, जो भी आपका Commission होगा ये आपको यहाँ पे, जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हैं, मैं आपको एक बार और रिवाइज करा देना चाहता हूँ इसके Commission के बारे में। यहाँ पे आप देख सकते हैं 5.50% तक का Commission है। वीडियो को जरा पुश कर लीजिए, पुश करके आप यहाँ इसके Commission को देख सकते हैं। सो गाइस यहाँ पे मैं आपको बैक आ जाता हूँ। अब मैं यहाँ पे चलता हूँ Commission सेट कैसे करें। Commission सेट करने के लिए आप यहाँ पे देख रहे हैं नीचे ऑप्शन मिल जाता है आपको Commission सेटिंग का, तो आपको Commission सेटिंग के ऊपर कर देना है क्लिक। और इसके ऊपर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ नीचे जो ऑप्शन मिल जाता है सेट Commission, तो आपको यहाँ पे सेट Commission के ऊपर क्लिक कर देना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। सबसे पहले आप यहाँ पे सिलेक्ट कर लीजिए कि आप Commission सेट किसका कर रहे हैं, डिस्ट्रीब्यूटर का कर रहे हैं या फिर रिटेलर का कर रहे हैं। जो भी होगा आप यहाँ सिलेक्ट कर लीजिए, डिस्ट्रीब्यूटर और रिटेलर, जो भी आप सिलेक्ट करना चाहें आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं। ठीक है गाइस, और यहाँ पे आपको क्या करना है, अब आपको यहाँ पे सिंपली Commission डाल देना है। ये आपका जो भी होगा एक्चुअल Commission रेट आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। उप साइड में यहाँ पे your profit, ये आपका Commission है। ये जो भी Commission आप देख रहे हैं your profit में, ये आपको Commission है। यहाँ ऑपरेटर वाइज Commission आपको मिल जाता है। तो यहाँ पे आपको सिंपली क्या करना है, आप जिसको Commission देना चाहते हैं रिटेलर या डिस्ट्रीब्यूटर को, ये आप Commission यहाँ पे डाल दीजिए। जैसे कि हम यहाँ पे Commission डाल देते हैं टू पॉइंट यहाँ पे सेवन जीरो का Commission यहाँ पे हम डाल देते हैं सपोज डेट। जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हैं, कुछ भी आप जो भी Commission देना चाहते हैं यहाँ पे डाल दीजिए। डालने के बाद यहाँ पे अपडेट का जो ऑप्शन आपको मिल जाता है, इसके ऊपर आपको सिंपली कर देना है क्लिक अपडेट के ऊपर। अब यहाँ पे प्लीज वेट और यहाँ कुछ सेकंड में ये Commission अपडेट हो चुका है। अब यहाँ इस तरह से आप one by one operator wise commission यहाँ पे डालते रहिए और यहाँ अपडेट के ऊपर क्लिक करते रहिए, अपडेट होता रहेगा। या फिर आप चाहें तो एक ही बार में बिना अपडेट किए हुए अपडेट ऑल पे क्लिक करके सभी का एक ही साथ Commission सेट कर सकते हैं। उसके लिए आपको क्या करना है, पहले आप क्या करें कि सबका ऑपरेटर वाइज Commission जो भी आपको डालना है यहाँ पे डालते रहिए, Commission केवल डालते रहिए, अपडेट पर क्लिक मत कीजिए। डाल, डालने के साथ आपको यहाँ पे नीचे जो ऑप्शन मिल जाता है अपडेट ऑल, तो इस पेज पे आपने जितने भी Commission डाले हुए हैं यहाँ जो आप एक ही बार अपडेट ऑल के ऑप्शन पे जब क्लिक करेंगे तो आपका एक ही साथ में यहाँ पे Commission अपडेट हो जाएगा सभी का। बार बार आपको अपडेट का जो आप यहाँ पे ऑप्शन दिख रहा है इस पे आपको क्लिक करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, एक ही बार में आप यहाँ पे सभी का Commission सेट कर देंगे। तो इस तरह से गाइस आप Commission सेट कर सकते हैं। अगर आप सुपर डिस्ट्रीब्यूटर हैं तो आप डिस्ट्रीब्यूटर लोग ये यहाँ पे Commission ऐड कर सकते हैं। अगर आप डिस्ट्रीब्यूटर हैं तो रिटेलर यहाँ पे सिलेक्ट करके Commission आप यहाँ पे सेलेक्ट करके सेट कर सकते हैं। तो इस तरह से आप यहाँ पे एक पैकेज का यहाँ पे एक नाम डाल दीजिएगा Commission पैकेज का, उसके बाद आप यहाँ पे Commission को सेलेक्ट यहाँ पे सेट कर सकते हैं। इसके बाद गाइस यहाँ पे हम जब बैक आ जाते हैं तो यहाँ पे आपको मैं एक बात और यहाँ पे बता दूं, आप यहाँ पे चाहें तो Commission पैकेजेस, यहाँ पे जो आपने पैकेज का नाम डाला होगा उसके द्वारा आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं Commission लिस्ट, यहाँ पे देख सकते हैं पैकेज नेम या यूजर टाइप के द्वारा आप यहाँ पे सर्च कर सकते हैं। जो भी आपने Commission यहाँ पे किया होगा सेट आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। तो इस तरह से आप इजीली यहाँ पे Commission को सेट कर सकते हैं। इसके अलावा गाइस अगर आप यहाँ रिटेलर और डिस्ट्रीब्यूटर को ऐड करना चाहते हैं, आईडी क्रिएट करना चाहते हैं उनका, तो यहाँ पे जो आपको यूजर का ऑप्शन मिल जाता है इसके ऊपर आप क्लिक करके यहाँ पे जो आपको ऐड कस्टमर का ऑप्शन मिलता है इसके ऊपर जब आप क्लिक करेंगे तो यहाँ से आप रिटेलर और डिस्ट्रीब्यूटर को सिंपली ऐड कर सकेंगे। जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हैं, यहाँ पे रिटेलर और डिस्ट्रीब्यूटर दोनों के ऊपर आप यहाँ पे जो भी ऐड करना है उसके ऊपर आप क्लिक कर दीजिए। यहाँ पे name, user name, mobile number, यहाँ पे Commission पैकेज, ईमेल आईडी, ये सब डिटेल्स आप जो यहाँ पे देख रहे हैं, एड्रेस वेड्रेस, ये आप यहाँ पे डाल के ऐड रिटेलर या ऐड डिस्ट्रीब्यूटर के ऊपर आप क्लिक करके यहाँ पे रिटेलर और डिस्ट्रीब्यूटर को इजीली ऐड कर सकते हैं। इसके अलावा गाइस आप यहाँ पे आप यहाँ पे जो है कि Mobile Recharge और डीटीएच Recharge भी यहीं से कर सकते हैं और यहाँ पे यूपीआई के द्वारा पैसे को भी ऐड कर सकते हैं। सो गाइस उम्मीद करता आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाइएगा ताकि लेटेस्ट वीडियो जल्द से जल्द आपके पास इसकी इन्फॉर्मेशन पहुंच जाए। चलिए गाइस मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।